Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तो ध्यान दीजिएगा, find the smallest number by which the given number must be divided so that the resulting number is a perfect square. तो कौन से स्मॉलेस्ट नंबर से हम डिवाइड करेंगे इन तीनों नंबर्स में कि ये जो तीनों नंबर्स हैं वो perfect square बन जाए। तो हम उसी नंबर से डिवाइड करेंगे इनमें जिसका पेयर नहीं बनेगा इनके फैक्टराइजेशन में। मतलब इनको यदि फैक्टराइज करेंगे और इनके जो फैक्टर्स आएंगे, यदि उनके फैक्टर्स में पेयर जिसका नहीं बन पा रहा उसी नंबर से यदि हम डिवाइड कर देंगे तो वो जो पेयर है हट जाएगा। माने जिसका नंबर का पेयर नहीं बन पा रहा है वो हट जाएगा। जब हट जाएगा तो वो perfect square ऑटोमेटिक बन जाएगा। तो जिसका पेयर नहीं बनेगा उसी से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन, तो पहला यहाँ सॉल्व करते हैं, फर्स्ट वन फोर टू एट थ्री। पहले इसको कर लेते हैं फैक्टराइज, वन फोर टू एट थ्री। यहाँ पर ले जाएंगे पहले थ्री से। क्यों जाएगा थ्री से? क्योंकि इनको ऐड करने पे एटीन आएगा और एटीन जो है थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, तो थ्री से ले जाएंगे तो यहाँ पे होगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू बचा ट्वेंटी टू हो गया, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन बचा एटीन हो गया, और थ्री नाइन जा थ्री सिक्स, थ्री नाइन जा सॉरी थ्री थ्री एट जा थ्री सिक्स सॉरी थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होता है, थ्री सिक्स जा होगा, थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री वन जा थ्री। अब यहाँ पर किसे जाएगा, अब यहाँ पर ऐड करके देख लीजिए, फोर सेवन इलेवन हो जाएगा, सेवनटीन होगा, थ्री से कैंसिल आउट फिर से हो जाएगा यहाँ पर, थ्री वन जा थ्री, वन बचा सेवनटीन हो गया, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, टू बचा ट्वेंटी सिक्स हो गया, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और टू बचा ट्वेंटी वन और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, राइट। अब ये जो नंबर है या थ्री से फिर से कट जाएगा क्योंकि फाइव वन होता है सिक्स और six eight fourteen, fourteen and seven twenty one, तो थ्री से कैंसिल आउट फिर से हो सकता है। तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ओके, थ्री फाइव जा क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। फिर थ्री से ले जाएंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन आ गया। अब देखिए फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन जो है थोड़ा सा यूनिक नंबर है और ये फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन जो है केवल ट्वेंटी थ्री से ही कैंसिल आउट होता है क्योंकि ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर होता है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। तो ट्वेंटी थ्री से यदि डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी थ्री आएगा और फिर से ट्वेंटी थ्री से करेंगे यहाँ पे वन आएगा। मतलब कि हमने फैक्टराइज कर लिया है one fourteen thousand two hundred eighty three को और ये मिल गया हमें three into three into three into twenty three into twenty three. अब यहाँ देखिए पेयर किसके किसका बन रहा है, देखिए थ्री का ये पेयर बन गया यहाँ पर, इस थ्री का पेयर नहीं बन पाया और यहाँ पर ट्वेंटी थ्री का बन गया पेयर। तो जिसका पेयर नहीं बन पाया है उसी से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि हम यदि इसमें मान लीजिए थ्री से डिवाइड कर देते हैं तो क्या मिलेगा, ये कट जाएगा और ये कटेगा। तो यहाँ पर अब जो बचे हुए नंबर्स हैं उनका पेयर मिल रहा है ना, इसीलिए थ्री से डिवाइड करने पर इसको जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो जो नंबर मिलेगा वो perfect square होगा। मतलब इसको भी थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, थ्री वन थ्री, और यहाँ पे कटाएंगे थ्री से तो मिलेगा फोर सेवन सिक्स वन, मतलब ये वाली नंबर मिल जाएगी। और यही क्या है, perfect square number है। This is a perfect square number. तो कहने का मतलब है कि ऐसे आप करेंगे नहीं, बस यहाँ पर दिखा देंगे आप कि सिंस यहाँ पर थ्री का पेयर नहीं बन पा रहा है तो लिख देंगे सिंस थ्री हैज नो पेयर, इसलिए so fourteen thousand two hundred eighty three must be divided by must be divided by three. जब हम थ्री से डिवाइड करेंगे तभी ये perfect square बन पाएगा, कहने का मतलब यही है। तो इसको नोट कर लीजिएगा, हम इसको इरेज करेंगे, फिर हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसका इसका नेक्स्ट पार्ट। तो हमने इरेज कर लिया। अब यहाँ पर ओके, यहाँ सॉल्व करते हैं सेकेंड पार्ट। ये आपका है एटीन हंड्रेड। पहले कर लेते हैं फैक्टराइज इसको। तो यहाँ पर जीरो जीरो है, मतलब कि टू से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो टू नाइन जा क्या होता है, एटीन होता है, नाइनटीन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड हो जाएगा। टू से फिर से ले जाएंगे यहाँ पर, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, जीरो, फिर टू से जाएगा, टू टू जा फोर, फिर यहाँ बचा टू टू जा फोर और यहाँ वन टेन हो जाएगा, टू फाइव जा टेन। अब टू ट्वेंटी फाइव जो है थ्री से कट सकता है या फाइव से कट सकता है, थ्री से भी कट जाएगा यहाँ पर। तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यहाँ पे थ्री से फिर से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स एंड वन थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये ट्वेंटी फाइव बचा है तो फाइव से कैंसिल हो जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा फाइव वन जा फाइव। यहाँ पर जो फैक्टर्स बने हुए हैं आप इसको लिख सकते हैं। सो हमारा मिल जाएगा एटीन हंड्रेड इक्वल टू मिल जाएगा two into two into two. देखिए तीन आपके टू हैं और थ्री जो है दो बार है, तो three into three okay into यहाँ पे फाइव इंटू फाइव है। यहाँ देखिए पेयर कितने बन रहे हैं, तो यहाँ पे एक पेयर बन रहा है ये, एक पेयर यहाँ बन रहा है, एक पेयर यहाँ बन रहा है। आपका जो टू जो है टू का पेयर नहीं बन पा रहा, तो यही टू वो नंबर है जिससे डिवाइड करना पड़ेगा। यहाँ बोला है ना कि by which smallest number must this number be divided, तो आपका जो है टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो 2 होगा। 2 is the smallest number by which we must multiply, we must divide 1800 to make this number a perfect square number. यदि हम 2 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा क्या, 900 मिलेगा, और 900 जो मिलेगा यही 900 क्या होगा, perfect square number होगा। ठीक है, तो ये हम समझ गए। अब जो है इसका थर्ड पार्ट करते हैं। तो यहाँ पर इरेज कर लिए। अब है आपका थर्ड पार्ट, यहाँ 2904, 2904 करना पड़ेगा पहले आप क्या क्या फैक्टराइजेशन। तो यहाँ पर यूनिट्स प्लस में क्या है, 4 है, तो 2 से कट जाएगा, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, और टेन हो जाएगा, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर। टू से फिर ले जाइए क्योंकि यहाँ यूनिट्स प्लस में 2 है, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर और वन ट्वेल्व हो गया, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर टू से कटेगा, टू थ्री जा सिक्स, वन बचा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स। अब यहाँ पर जो है 3 से कैंसिल करेगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री वन जा थ्री। अब यहाँ पर 11 से कटेगा, आप जानते ही हैं इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन होता है और इलेवन जा इलेवन, मीन्स आपका आ गया, सो मिल गया हमें 2904 is equal to two into two into two into यहाँ पर 3 एक बार आया है इंटू इलेवन मल्टीप्लाइड बाई इलेवन। यहाँ पर देखिए पेयर किसका किसका बन रहा है, तो यहाँ पर इसका बन रहा है पेयर, इसका पेयर नहीं बन पा रहा, और 3 का भी पेयर बना है कि नहीं, अच्छा 3 का भी पेयर नहीं बना है, तो 3 का भी नहीं बना, यहाँ पे 11 का बन गया है। तो ये दोनों, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जो नंबर आएगा उसी से डिवाइड करना पड़ेगा इस नंबर में, तब जाकर के जो पेयर्स वाले नंबर है वो बचे रहेंगे, और जब पेयर वाले नंबर बचे रहेंगे तो उससे क्या बनेगा, ये perfect square बन जाएगा। मतलब कि इसमें 6 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो क्लियरली आप लिख सकते हैं, clearly, clearly we must divide 2904 by 6 to make it a perfect square, a perfect square. Okay, मतलब कि हम समझ में आ गया कि यहाँ पर जो है जिस, जिसका पेयर नहीं बनेगा हमको उसी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। बाय।